नमस्ते, मैं हूं suresh kumar eklavya और आप देख रहे हैं BAAT SACH HAI। चतुर चीन की गोदी में खेलने की कोशिश करते नेपाल को अब फिर से भारत की याद आने लगी है। चीन द्वारा नेपाली pm kp Sharma Oli को जो बीजिंग घुट्टी पिलाई गई थी वह एक ही झटके में छू हो गई। अब हालत यह है कि नेपाल की अर्थव्यवस्था पर एक बड़ा संकट मंडरा रहा है। चीन से दी जा रही आर्थिक सहायता की खेप खटाई में पड़ चुकी है। पर्यटन उद्योग का वर्तमान परिस्थितियों ने कचूमर निकाल दिया है। चीन अपनी ही समस्या में उलझा है और नेपाल किस हाल में है इसकी खबर लेने वाला कोई नहीं है। यानी जब पूरी दुनिया एक आफत से शंकाग्रस्त है, तब नेपाल जैसे छोटे से देश के विषय में सोचने का किसी के पास वक्त नहीं है। नेपाली प्रधानमंत्री kp Sharma Oli जो हिंदू राष्ट्र में कम्युनिज्म का झंडा लेकर हवा में उड़े थे, उनकी हेकड़ी निकल चुकी है। उन्होंने फिर एक नया रंग बदल लिया है और मोदी की तरफ देखना शुरू कर दिया है। ओली ने भारत से गुहार लगाई है कि बड़ा भाई होने के नाते भारत हिंदू राष्ट्र की मदद को आगे आए। हालांकि भारतीय चिकित्सकों ने ओली की किडनी ट्रांसप्लांट करके नेपाल से भारत के आत्मीय रिश्तों का परिचय दिया है। दरअसल नेपाल में 70% तक विदेशी पर्यटकों की कमी आई है। भारत के अलावा सभी देशों के पर्यटकों ने नेपाल जाने वाली बुकिंग रद्द करा दी है, परंतु भारत इस घड़ी में नेपाल का साथ दे रहा है। भारत के एक भी पर्यटक ने अपनी बुकिंग रद्द नहीं कराई, लेकिन मामला इससे कहीं आगे जा रहा है। विश्व की बदली परिस्थितियों के मद्देनजर नेपाल धीरे धीरे कर्ज संकट की ओर बढ़ रहा है, जहां उसकी अर्थव्यवस्था के धराशायी होने का जोखिम उत्पन्न हो गया है। यानी भारत द्वारा आगे आकर उसे संभाला नहीं गया तो उसकी हालत बेहद खराब हो जाएगी। हो सकता है ड्रैगन उस पर अप्रत्यक्ष नियंत्रण कर ले। इस वक्त कोरोना ने नेपाल की अर्थव्यवस्था को तबाह करना शुरू कर दिया है। उसकी घरेलू उड़ान पूरी तरह बंद हो चुकी है। नेपाल की एयरलाइंस ऑपरेटर एसोसिएशन ने यात्रियों की घटती संख्या और बढ़ते घाटे को देखते हुए घरेलू विमान सेवाओं की उड़ानें बंद कर दी है। एयरलाइंस कर्मचारियों को कई महीने की अवैतनिक छुट्टी पर भेज दिया गया है। सिर्फ इतना ही नहीं, नेपाल के हर सेक्टर का यही हाल है। एशियन डेवलपमेंट बैंक के मुताबिक पिछले एक महीने में 15,880 कर्मचारियों को नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। उसकी अर्थव्यवस्था में आधा फीसदी गिरावट के संकेत मिल रहे हैं, जो इस गरीब मुल्क के लिए बहुत बड़ा झटका माना जा रहा है। बताया जाता है पर्यटन पर आश्रित नेपाल के बाजारों में उपजी मंदी ने उसके सामने दिवालिया होने का जोखिम पैदा कर दिया है। बड़ी बात यह है कि दुनिया को मुश्किल में डालने वाले चीन की दृष्टि नेपाल पर टिकी हुई है। कहने वाले तो यही कहते हैं कि चीन इस वक्त भी अपनी विस्तारवादी नीति पर काम कर रहा है। अब सवाल यही है कि भारत नेपाल के हालातों को ठीक करने के लिए क्या भूमिका निभा रहा है। गौरतलब यह भी है कि पिछले साल ही लिम्पियाधुरा को लेकर दोनों देशों के बीच सीमा विवाद उत्पन्न हो गया था, जिससे दोनों तरफ के रिश्ते काफी कटु हुए थे। इस पर नेपाल की ओर से बेहद आक्रामक बयानबाजी हुई थी, मगर इसके बावजूद भी भारत ने काफी संयम बरता था। भारत आज फिर से नेपाल के साथ खड़ा हो गया है। मोदी सरकार ने नेपाली pm kp ओली को हर संभव मदद का आश्वासन दिया है। भारत ने अपने नागरिकों के नेपाल जाने पर रोक नहीं लगाई है। इसके अलावा 21 जनवरी 2020 को मोदी ने नेपाल से व्यापार में बढ़ोतरी के लिए Jogbani Biratnagar integrated check post की शुरुआत कर दी है। भारत ने नेपाल को मेडिसिन की खेप भेजने का निर्णय भी किया है, जो इस मुश्किल में उसके लिए काफी सुकून देने वाली बात है। भारत इस तरह के प्रयासों से साबित कर रहा है कि वह हर मुश्किल में नेपाल के साथ खड़ा है। अगर इस हिंदू राष्ट्र के सामने कोई आर्थिक संकट उपजता है तो भारत उसके लिए भी अभी से कमर कस रहा है। चौंकाने वाली बात यह है कि अक्टूबर 2019 में चीनी राष्ट्रपति शी जिनपिंग जब नेपाल पहुंचे थे तो उन्होंने कई समझौतों का ऐलान किया था। इसी मौके पर जिनपिंग ने 56 अरब नेपाली रुपए सहायता की घोषणा भी की थी, मगर अब वह सहायता भी रुक चुकी है और नेपाल को फिर से भारत की तरफ देखना पड़ रहा है। यानी मुसीबत में जो साथ खड़ा होता है वही सच्चा मित्र होता है। भारत अपने उसी कर्तव्य का निर्वाह कर रहा है, वरना चीन के चंगुल में फंसे नेपाल की हालत ऐसी है कि वहां की संसद में हिंदी बोलने वाले को राष्ट्रद्रोही समझा जाता है, यहां तक कि उसके भाषण के प्रत्यक्ष प्रसारण की अनुमति भी नहीं है। मगर इसके बावजूद भारत के दरवाजे पर स्थित हिंदू राष्ट्र की सबसे ज्यादा फिक्र है। वैसे इस वक्त हालत भी यही है। नेपाल का सच्चा सहयोगी केवल भारत ही हो सकता है, बाकी तो सब व्यापारी और दुष्प्रचारी हैं। आशा है दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। आपसे शीघ्र भेंट होगी, तब तक के लिए अनुमति दीजिए। जय जवान जय किसान जय हिंद, वंदे मातरम।